नवतकार आप देख रहे हैं ससाइटू मैं देवेंदर सिंग लड़ू एक वाइफिड से जब देखिएगा तो सापधानी हटी दुरगटना घटी इस वक्त हमें चौक थाना च्छेत्र के कंगन गाड इस्तित्वे यहां जब देखिएगा तो गंगा मया का भ्यंगम बख्सा है आज फिर यूबक इसी गंगा मया में समाया है गंगा अस्नान करने के पढ़ियास में अपने मित्रों के साथ में आये था मौली का निवासी है जो कि वह पढ़ता है दिदार गाना थे च्छेतर का जब चौक थाना को सुचना मिलती है तो यहां पर अभी चौक थ हार तेज बहता हुआ पानी में लोग अभी भी लोग नहीं मानने है इसका खाम्याजा भुगतता है कौन है बच्चे और बच्चे के जो अभिवाबक आज वह फिलाल नहीं है लेकिन हां सुचना एजडी आरब को दे दी गई है फिलाल इंतजार किया जा रहा है हम सबसे प यहां रहने वाले कहाँ के हो महूले से घांगा आस्टे में बनाजि दिया के दर्शनीह नहीं किया है पूला यजजो इथर अदधर नहीं है मैं नहीं दोन पता आ इधर सब दरे आया हुआ था बुलू डूड में एक लड़का डूबने के सुचना है इसा नहीं हम लोग स्टी कर रहे हैं थे दिवाए गस्ती उसी करब में हम लोग को सुचने मिली आम जनता द्वारा कि एक लड़का डूब रहा है तो हम लोग वहां पहुंचे तो उसका दोस्त महली का बताया कि अभी लड़का डूब गया है इसकी सुचनत तल ठाना धाच महदय को दिजा चुकी है और ंड्र मको सुचित किया जा चुका अल्गकर नहाने के करम में है लग़ां लगताल लबवाई से और तरह एक तरह को हो रही है इस पर निग्रानी और चिन्हित करने का बरियम महदय के पास उचितना दी जाएजी अपर क्या नाम होगा ससी भूसान चौक ठाना जो यूबक गंगा मैया में समाया है डूबा है उसका नाम है सुरेभान सिंग और मौली दिजारगंज के ठानचति के रहने वाले उसकी उम्र लगबग 18 बरस है फिर तमाम लोगों से गुजारिश करेंगे इससे बहता हुआ तेज धार में गंगा अस्तनान नहीं करें सब्सक्राइब आप देखते रहिए जहिंद